जय महाराष्ट्र पब्लिक, आप सभी का स्वागत है Yatharth Maharashtra 2.0 के आज के सेशन में, जहां फिर से हम शुरू सीरीज कर चुके हैं नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए। And today will go discuss a very important chapter, काफी हिस्टोरिकल भी है एंड ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने शुरुआत कैसे की थी एज ए ह्यूमन बीइंग। आज जो आप पढ़ने के लिए यहाँ पे आए हो, आज जो आप लिखने के लिए कुछ यहाँ पे आए हो, तो वो शुरुआत हुई कैसे है, जरा उसी के बारे में बात यहाँ पे करने वाले हैं। आज का चैप्टर है the how the first letter was written, किस तरह से जो First Letter है यहाँ पे लिखा गया। इंग्लिश मीडियम के लिए लेक्चर है ये, ओके, सभी को बता दूं इंग्लिश मीडियम का है kumarbharati। जो अपनी जो टेक्स्ट बुक है वो ओपन कर लीजिएगा, so that you know will going to have an idea, आपको भी अपने टेक्स्ट बुक में ये पता चले क्या क्या चीज़ यहाँ पे हो रही है। So let's try to understand here very important thing. चले शुरू करते हैं। हम्म? चलो, ये जो स्टोरी है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक लड़की की स्टोरी है, एक you know उसके घर के घर वालों की स्टोरी है। जरा बात करें किस तरह से ये चीज़ें स्टार्ट हुई है, किस तरह से उसने लेटर लिखना शुरू किया है, किस तरह से उसने you know वहाँ पे एक्सप्रेस करना शुरू किया है। So will going to understand all of things here. तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे। पहले देखें क्या क्या कैरेक्टर्स हैं, then uh, तिगुमाई के बारे में बात करेंगे, you know spear breaks, then stranger, you know man from the Tewara tribe के बारे में बात करेंगे, टाफिस की सिस्टर लेटर के बारे में बात करेंगे। So will going to understand ये सो मेनी थिंग्स। सो ये स्टोरी बताती है एक प्रिमिटिव फैमिली, मतलब you know काफी पुरानी फैमिली न्योलिथिक एज में है। न्योलिथिक एज में मतलब you know stone age से हम थोड़ा आगे आ चुके हैं, जहां पे हम क्या कर रहे हैं कि मेटल का इस्तेमाल कर रहे हैं। पहले स्टोन एज होता था, उसके बाद न्योलिथिक एज है। स्टोन एज में सिर्फ स्टोन के टूल्स बनते थे अपने आप को बचाने के लिए या फिर उन्हें अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए, राइट ना। ओके, सो यहाँ पे न्योलिथिक में क्या है, यहाँ पे स्टोन टूल्स आप यूज कर ही रहे हो, प्लस यहाँ पे मेटल का भी इस्तेमाल हो रहा है you know different tools बनाने के लिए। ओके, तो ये काफी इंपॉर्टेंट वाली बात है न्योलिथिक एज में। चलो आगे चलते हैं। ओके, इस न्योलिथिक एज में आप क्या है बात करेंगे, एक दिन क्या होता है, आफ्टर अ फादर जो स्पीयर, फादर का जो स्पीयर होता है वो ब्रेक हो जाता है, ओके, उस लड़की के। तो डॉटर राइट्स अ लेटर, तो डॉटर क्या करती है, लेटर लिखती है अपनी माँ को, एक्सप्लेनिंग द सिचुएशन की किस तरह से वो ब्रेक हो चुका है। However the letter is actually drawn not written. ये लेटर क्या है, ये कोई आ, हम कहेंगे कोई लेटर ये नहीं है, कोई अल्फाबेट्स नहीं है, कोई ए बी सी डी नहीं है, लेकिन ये क्या है, ये एक एक्सप्लेन कर रही है उस ड्राइंग की तरह से कि एक्चुअली क्या चीजें हुई हैं। Okay, so it is delivered by a man, ये मैन को delivered from another tribe to the mother and causes a funny misunderstanding. तो ये जो लेटर है एक एक ट्राइब के द्वारा दूसरे ट्राइब को यहाँ पे दिया जाता है, ओके, उस और माँ को वहाँ पे लेटर मिल जाता है और काफी मिसअंडरस्टैंडिंग फनी वाली यहाँ पे क्रिएट होती है, that we are going to understand here. तो चलो यहाँ पे स्टार्ट करेंगे इंटरेस्टिंग तरीके से। अब यहाँ पे कौन कौन कैरेक्टर्स है, तेगुमाई है, okay, the head of the family, then you know Teshumai है the husband, okay, Teshumai is husband है, then टैफिस फादर, ओके।
तेशुमाई कौन है? Teshumai is you know Tegmoi's, okay, Tegumai's wife and Taffy's mother. तो टैफी की मदर है तेशुमाई, ओके, एंड तेगुमाई की क्या है? वाइफ है। Then Taffy and टैफीमाई कौन है? तेगुमाई एंड टेशुमाईज डॉटर, जो लड़की है जो ड्रॉ कर रही है, राइट ना। एंड स्ट्रेंजर मैन कौन है भाई? वो जो है तेवरा ट्राइब का, जो क्या कर रहा है, लेटर सबमिट करेगा। चलो तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंटरेस्टिंग तरीके से and will going to understand इस लड़की के बारे में कि क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, किस तरह से लेटर लिखा गया है and what she want to convey here. Okay, चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। Okay, Once upon a time, most early time, was a Neolithic man and he lived cavely in the cave. वो केव में रहता था। ओके, अगर हम काफी नियोलिथिक मैन की बात यहाँ पे करते हैं, he wore very few clothes, वो काफी कप, कम कपड़े पहनते थे। वो रीड नहीं कर पाता, he couldn't read and he couldn't write and he didn't want to. Okay, वो रीड नहीं कर पाता, वो लिख नहीं पाता एंड उसे कोई जरूरत ही नहीं उस time. Okay, and you know except when he was hungry he was quite happy. Okay, जब वो हंग्री था, okay, except he was hungry, वो क्वाइट हैप्पी था। जब हंग्री है तभी वो बाहर जाता था, एक्टिविटी करता था, लेकिन उसके बाद you know मतलब अदर टाइम वो काफ़ी हैप्पी था। His name was Tegumai, Tegumai Bopsulai. Okay, that means man who does not put his foot forward in hurry. जो व्यक्ति, इसका मीनिंग क्या है कि व्यक्ति जो ह्यूमन बीइंग है, जो मैन है, वो अपना जो फुट है हरी में कभी भी आगे नहीं बढ़ाता। Okay, but we oh best we loved we will called him Tegumai. हम उसे क्या कहें? तेगुमाई कहेंगे, इतना बड़ा कहने के बजाय। So and his wife name was Teshumai Tevindro. मतलब क्या कि lady who ask a very many question, एक लेडी है जो काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछती है। ओके, हाँ, but we और best we loved we will call her Teshumai, हम उसे तेशुमाई कहेंगे। ओके, एंड उनकी जो एक छोटी लड़की है उसका नाम है टैफीमाई मेटालुमाई एंड उसका मीनिंग है a small person without any manners who ought to be spanked. Okay, uh, मतलब कोई मैनर्स है नहीं है and you know ought to be spanked. Next चलेंगे एंड देखो यहाँ पे, but I am going to call her Taffy, तो हम उसे क्या कहेंगे? टैफी कहेंगे। ये हमारे राइटर यहाँ पे बात कर रहा है। And you know she was Tegumalai Tegumai Bapusalai's a best beloved and her own mummy's best beloved, and she was not spanked half as much as good for her, but they were all there were happy. तो वो तीनों जो है वो काफी हैप्पी है। Now attend and listen carefully this particular story. अब क्या बात है, तीनों कैरेक्टर हमने समझ लिया। ओके, हाँ, तेगुमाई है, तेशुमाई है एंड आपकी टैफी है। वन डे क्या हुआ, तेगुमाई जो है, तेगुमाई यहाँ पे निकला है। Okay, went, went down through the you know beaver swamp to the Wagai river. ये वगाई रिवर के यहाँ पे वो जा रहा है। Okay, and <clears throat> and you know to spear carp fish for dinner and Taffy went to, Taffy उसके साथ चली गई। ओके, तो Tegumai you know spear was made of wood, उसका जो स्पीयर था जो you know मछली पकड़ने का वो वुड से बना हुआ था। And with the shark teeth at the end, shark का टीथ था एट द एंड ताकि यू नो वो फिश को पकड़ सके।
And before he had caught any fish, वो कोई फिश पकड़ पाए, एक्सीडेंटली क्या हुआ, उसका स्पीयर वहां पे you know broke हो गया। And you know it by clean across by javelin it down too hard on the bottom of the river. Okay, वो रिवर के ऊपर यहाँ पे उन्होंने दबाने की वजह से वो क्या वो टूट गया। अब देखो वो they were miles and miles from home, वो काफी माइल्स एंड माइल्स दूर थे अपने घर से। And Tegumai had forgotten to bring extra spears, और तेगुमाई जो एक्स्ट्रा स्पीयर्स लाने के लिए भूल गया। ओके, अब here is a pretty kettle of fish. Okay, तो वहां पे क्या, अब देखो यहाँ पे काइंड ऑफ एक काफी अच्छी फिश है। सेड तेगुमाई, तेगुमाई ने कहा I will, okay, it will take me a half day to mend this. Okay, मुझे you know kind of a half day इसे you know बनाने के लिए, इसे करने के लिए। So there is a big black spear at home, वहां पे एक ना बड़ा क्या है, एक बड़ा स्पीयर है ब्लैक होम। सेड टैफी, टैफी कह रही है let me run back to the cave and ask mummy to give it me. अब टैफी कह रही है कि मुझे जाने दो पापा, मैं वहां से ना वो स्पीयर लेके आ जाती हूँ। सो पापा कह रहे हैं it's too far for you little fat legs, ये तुम्हारे लिए काफी दूर होगा बच्ची, तुम आराम करो। तो अब देखो मैंने ये कहा, besides you might fall into the beaver okay beaver swamp and be drowned, तुम उस दलदल में फंस जाओगे तो कहीं ना कहीं तुम उसे डूब भी सकती हो। So we must make the best of a bad job, तो अब जो अवेलेबल है उससे हमें कुछ ना कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा, चलाना पड़ेगा। तो वो बैठे, okay, took out a little leather mending bag, वो लेदर मेंडी बैग उन्होंने निकाली, okay, full of you know reindeer and sinews and strips of leather उसमें थे, lumps of you know B S bees wax उसमें था, ओके, रेजिन उसमें था, and began to mend the spear. Okay, spear को वो जोड़ने के लिए लगे, जहां पे वो टूटा हुआ था उसे वो क्या करने लगे, जोड़ने लगे। अब देखो ये था स्पीयर, इस तरह से वहां पे शार्क का यहाँ पे टीथ लगा हुआ था। ओके, अब देखो the Taffy sat down to, Taffy बैठी रही, and with her toes in the water and her chin uh, uh, in her hand, इस तरह से ना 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 ना, छोटी बच्ची, okay, and thought very hard. तो उसने कहा, then she said, I say daddy, it's an awful you know, nuisance that you and I don't know how to write, isn't it? Daddy, ये कितना अलग है ना कि आपको भी नहीं लिखना पता, मुझे भी नहीं लिखना पता है ना। If we did, we could send a message for the new spear. अगर हमें पता होता तो हम मैसेज सेंड कर देते ना, तो हमें शायद ब्लैक स्पीयर मिल जाता। हुँ? तो just then a stranger man came along the river. एक स्ट्रेंजर मैन वहां पे रिवर पे आता आ जाता है, बट वो दूसरी ट्राइब का होता है, ये इनकी अलग टेगुमाई की अलग ट्राइब है और इसकी अलग ट्राइब है। उसका नाम है you know तेवाराज। तो and he did not understand word word from Tegumai's language, Tegumai की कोई लैंग्वेज समझता नहीं, लेकिन he stood on the bank and smile at Taffy, वो छोटी बच्ची की तरह स्माइल करके देख रहा है। ओके, वो तेवारा टाइप का आदमी, because he had a little daughter, उसके पास भी छोटी सी गर्ल लिटिल डॉटर है of his own at home, okay, घर के। So Tegumai drew a hank of you know deer's sinews from his mending bag and began to mend his spear. वो क्या कर रहा है, वो सब कुछ वहां पे उसके बैग में से सारा you know equipment निकाल रहा है और जो स्पीयर है उसे जोड़ने में कैसे ना कैसे वो ट्राई कर रहा है यहाँ पे। ओके, तो come here said Taffy, okay, Do you know where my mummy lives? Okay, and the stranger man said, hmm, come here, तुम यहाँ पे, क्या तुम्हें पता है मेरी माँ कहाँ रहती है? तो स्ट्रेंजर मैन कहा हम्म, ओके। तो यहाँ पे देखो, आ, ये इस तरह से स्पेयर टूटा हुआ था एंड वो ट्राई कर रहा है यहाँ पे। हम्म, अब बात यहाँ पे करेंगे। Silly, said Taffy, she stamped her foot because she saw a shoal of a very big carp going up the river just when her daddy couldn't use his spear. एक you know एक बिग कार्प जा रहा था वहां से, तो उसने मिस कर दिया। So don't bother grown ups, said Tegumai. Okay, so busy, okay, so busy with his spear mending that he did not turn around, क्योंकि वो बिजी था उस स्पेयर को जो है ठीक करने में। I aren't, said Taffy. I only want to, I only want him to do what I want him to do, and he won't understand. मैं चाहती हूँ कि मैं उसे कुछ बताना चाहती हूँ लेकिन वो अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा है। Okay, so then don't bother me. तेगुमाई, तेगुमाई कह रहा है मुझसे फिर no don't bother मी, मला डिस्टर्ब करना okay. And he went on pulling and straining the dear sinews with, with his mouth full of loose ends. And stranger man जो है, a genuine Tevara he was, वो बैठा रहा वहाँ पे, ओके, ग्रास के ऊपर। And Taffy showed him what her daddy was doing. वो टैफी यू नो उसे बता रही कि मेरे डैडी यहाँ पे क्या कर रहा है, वो स्पेयर जो है वो ठीक करने की कोशिश पे कर रहे हैं। एंड वो फिर उसने क्या किया, the stranger man thought this very wonderful child, ये काफी वंडरफुल चाइल्ड, टैफी जो काफी वंडरफुल चाइल्ड है, काफी इंटरेस्टिंग है। फिर उन्होंने she stamp her foot at me and she makes faces, वो फुट मेरी तरफ कर रही थी और काफी फेसेस, फेसेस से बना रही थी। ओके, मतलब you know a kind of expression Taffy जो यहाँ पे बना रही थी। एंड उसके बाद she must be a daughter of that noble chief who is so great that he won't take any notice of me. शायद ये जो है ये उसकी डॉटर होगी क्योंकि वो मेरी तरफ देख ही नहीं रहा, मुझे नोटिस भी नहीं कर रहा है। So he smiled more politely than ever, तो वो जो है ज़्यादा पोलाइटली यू नो टैफी की तरफ देख के बात यहाँ पे कर रहा है। Now Now, said Taffy, I want you to go to my mommy. Hey, stranger man, I want you to go to my mommy because your legs are longer than me. क्योंकि because तुम्हारे लेग काफी लॉन्गर है, मेरे तो छोटे हैं, मेरे पापा मुझे अलाउ नहीं कर रहे हैं, राइट ना? And you won't fall into the beaver swamp as well. तुम उस दलदल में भी नहीं फंसोगे। तो and ask for daddy's other spear, daddy के जो अदर स्पेयर है तुम उसे यू नो मांग सकते हो। And the one with the black handle, जो ब्लैक हैंडल है, and hangs over the fireplace के पे रखा हुआ है, वो बता रही कि कहाँ कहाँ पे रखा वो भी उसने बता दिया। तो stranger man thought this is a very very wonderful child, क्योंकि भाषा समझ में नहीं आ रही है, लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही है। She waves her arms, है है है, she shouts at me but I don't understand a word what she says. वो तो स्ट्रेंजर मैन कह रहा है कि वो बात कर रही है, कुछ हाथ हिला रही है, उनके मुझे कुछ समझ में आ रहा है, उनकी लैंग्वेज मुझे कुछ समझ में आ नहीं रही है। तो वो वहाँ पे क्या कर रही है, अब वो वहाँ पे ड्रॉ कर रही है कुछ चीज़ें, ओके, क्योंकि भाषा नहीं समझ में आ रही भाई, तो आप ड्रॉ कर रहे हैं कुछ, आगे चलेंगे। But I don't do what she wants, मुझे पता नहीं वो क्या बात कर रही है। I greatly fear that that haughty chief man who turns his back on callers will be angry. शायद वो जो वो जो वहाँ पे जो उसका फादर है वो शायद एंग्री हो जाएगा। He got up and twisted a big flat piece of bark of bark tree and gave it to the Taffy. और टैफी को दे दिया ये वाला, ओके, ये वाला जो पीस है उसे दे दिया, ओके, एंड उसके ऊपर वो कुछ तो कर रही थी। आप देखो, he did this and best beloved जो हमारे टैफी है, to show that his heart was as white as a bark, okay, bark, bark, and that he meant no harm, but Taffy didn't quite understand. अब देखो, oh said she, now I see you want my mummy's living address. अच्छा तुमने मुझे दिया है तो शायद, अ, तुम्हें मेरी मम्मी का एड्रेस चाहिए। अच्छा ओके मैं समझ गई। <laughs> टैफी काफी होशियार है। Of course I can't write, but you know I can draw pictures, uh, uh, if I have anything sharp to scratch with. Uh, अगर मैं कुछ पिक्चर पे ड्रॉ कर सकती हूँ, अगर मुझे कुछ यू नो शार्प चीज़ें मिल जाए तो मैं यहाँ पे ड्रॉ करके तुम्हें गाइड यहाँ पे कर सकती हूँ, राइट ना। Okay, please lend me the shark's tooth of your necklace. क्या तुम मुझे, uh, जो शार्क टूथ तुम्हारे पास है, uh, जो नेकलेस में जो शार्क टूथ है वो दे सकते हो ताकि मैं उससे क्या कर सकूँ कि वहाँ पे है, uh, इस वाले टूथ से मैं यहाँ पे क्या ना ड्रॉ कर सकती हूँ कुछ चीज़ें और तुम्हें गाइड यहाँ पे कर सकती हूँ, है ना। हम्म? अब देखो, the stranger man didn't say anything, uh, क्योंकि लैंग्वेज समझ नहीं आ रही भाई। So Taffy put her a little hand and pulled a beautiful bed and bed and the seed and the shark tooth necklace round his neck. तो उसने, uh, टैफी ने वो नेकलेस वहाँ पे ले लिया और जो टूथ है वो ले लिया। The stranger man thought this is very very you know wonderful, ये काफी वंडरफुल चाइल्ड है। The shark's tooth on my necklace is a magic shark's tooth and I, I, I was always told that if anybody touched it without my leave, uh, they would immediately swell up or burst, but this child doesn't swell up or burst, and that important chief man who attends strictly to his business, who has not yet taken a notice of me at all, doesn't seem to be afraid that she will swell up or burst. I had a better, uh, I had a better be more polite. अब वहाँ पे क्या कहा गया है कि, अ, वो जो मैन है जिसके यू नो नेकलेस से उसने वो, अ, टैफी ने जो ये, अ, शार्क का टीथ लिया है, उसे कहा गया था उस स्ट्रेंजर मैन को कि जो भी तुम्हारे इजाज़त के बिना उसे छुएगा तो वो you know wind up burst हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा एंड यू नो या फिर यू नो, अ, वो निगल जाएगा, ऐसी बात होगी। लेकिन ये बच्ची ने वहाँ से हाथ लगाया, वो, अ, लिया भी और कुछ हुआ भी नहीं। लेकिन ये जो लड़की है, ये लड़की उस चीफ की है जो वहाँ पे सिर्फ अपना काम कर रहा है, अपना जो स्पीयर है वो ठीक कर रहा है, उसकी है। एंड उसने मेरी तरफ ध्यान भी नहीं दिया, कुछ चीज़ों को ध्यान, ध्यान भी नहीं दिया। एंड वो लड़की जो है बिल्कुल अफ्रेड नहीं है। तो यहाँ पे I had better to be more polite, तो मैं अब ज़्यादा पोलाइट वहाँ पे हो चुका हूँ उस लड़की के लिए, है ना। हम्म। सो ही गेव टैफी द, उसने टैफी को वो शार्क का टूथ दे दिया उस स्ट्रेंजर मैन ने। And you know she lay down the flat on her tummy, okay, आराम से ऐसे बैठी रही, ऐसे, ऊ, ऊ, ऐसे करती रही। I with her legs in the air, tan, ऐसे ऐसे, ओके, हाँ। And like some people on the drawing room floor when they want to draw pictures. She said, now I will draw you some beautiful pictures. You can look over my shoulder and you must, and you mustn't juggle, okay, joggle. तुम यहाँ पे बैठो, okay? Hmm? Uh, first I will draw daddy fishing. First मैंने पहले मैं ड्रॉ करूँगी मेरे डैडी क्या कर रहे हैं, फिशिंग कर रहे हैं। It isn't very like him, but वो वैसे दिख नहीं रहे, लेकिन समझ लो कि ये मेरे डैडी है, okay. But mummy will know, mummy को पता चल जाएगा कि मैं डैडी ड्रॉ किया है। And you know, uh, because I have drawn his spear all broken, क्योंकि मैंने स्पेयर वहाँ पे दिखा है कि वो ब्रोकन हो चुका है। Well, now I will draw the, uh, other sa-, uh, other spear that he wants. मैं अदर स्पीयर को वहाँ पे ड्रॉ करूँगी जो पापा को चाहिए। हम्म? And the black handled spear, and it looks as if it was, you know, sticking in daddy's back. So daddy के बैक में यहाँ पे, यहाँ पे स्टिक हो चुका है, ओके? हम्म? तो but that's because the shark tooth slipped and this piece of bark isn't big enough. ये जो स्पार्क है, जो, जो शार्क का जो टूथ है वो से निकल चुका है। अब ये जो बार, ये जो, ये जो स्पीयर है इतना बड़ा है नहीं है, तो that is the spear I want you to fetch. तो वो जो स्पीयर है जो काफी बड़ा है, घर में है मेरे, वो तुम उसे लेके आ सकते हो, okay. And I will draw a picture of myself as well, you know, planning to you. Hmm? So my hair doesn't stand up like I have drawn, uh, but it is easier क्योंकि मेरे <laughs> you know ऐसे, uh, to draw that way. Now I will draw, now I will draw you. मैं तुम्हें अब ड्रॉ करूंगी ताकि मम्मी समझ सके तुम हो और तुम्हें सारी चीज़ देनी है। So I think you are very nice, uh, really, uh, but I can't make you pretty in the picture. तुम काफ़ी अच्छे हो लेकिन मैं तुम्हें इतनी अच्छी तरह से नहीं ड्रॉ कर पा रही हूँ, मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी है नहीं है। Uh, so you mustn't be offended. Please वैसे ऑफेंडेड मत होना, बुरा मत मानना। Uh, are you offended? तुम ऑफेंडेड हो? तो stranger man smiled. Uh, he thought, uh, <laughs> तो उसमें कुछ लैंग्वेज समझ में आ रही नहीं है, लेकिन यहाँ पे वो थॉट कि you know, uh, there must be a big battle going to be fought somewhere. उसे लग रहा है कि काफ़ी बड़ी बैटल हो रही है कहीं और जगह पे, क्योंकि भाषा तो नहीं है, वो पिक्चर्स ड्रॉ कर रही है एंड स्पेस ड्रॉ कर रही है, तो उसे लग रहा है कि कुछ कहीं जगह वॉर हो रहा है। And this extraordinary child who takes my magic shark tooth but who does not swell up or the burst. ये जो लड़की है इसने मेरा मैजिक जो टूथ है वो ले लिया, शार्क का टूथ, और वो, अ, डूब भी नहीं गई है, वो क-, वो बस्ट भी नहीं हो चुकी है, तो शायद क्या होगा, you know, is telling me to call the great chief tribe to help him. तो वो कह रहे, वो उसे लग रहा है कि जो चीफ है, जो मेरे जो ट्राइब के तेवरा टाइप का जो चीफ है उसे बुला लाओ और इस मैन जो है मेरे पापा को हेल्प करो। So he is a, he is a great chief और he would have notice me. एक तो ग्रेट चीफ है वो, या फिर उसने मुझे नोटिस नहीं किया, ऐसा हो सकता है जो उसके टैफी के पापा। हम्म? Look, said Taffy, drawing very hard and rather scratchily. Now I have drawn you and I have put a spear that daddy wants into your hand just to remind you that you are bring it. Okay? अब मैंने यहाँ पे क्या है, डैडी का जो स्पीयर है जो मुझे चाहिए वो यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है। अब ये तुम्हारा काम है कि तुम उसे लेके आओ। Now I will show you how to find my mummy's living address. मैं तुम बताऊंगी मम्मी का एड्रेस कैसे फाइंड आउट करना है।
You go along till you come to two trees, okay? तो टू ट्रीज के बीच में जाओ, ओके, वहाँ पे दो ट्रीज है। Then you go over a hill, तो तुम यू नो हिल के ऊपर से चले जाओ। And then you come into come into the beaver swamp are full of beavers, okay? यहाँ पे तुम आ जाओगे, फिर वहाँ पे काफ़ी स्वैम्पी एरिया है, दलदल वाला एरिया है। So I haven't put in all the beavers because I can't draw beavers, मैं बीवर्स ड्रॉ नहीं कर सकती, ओके, मैं पूरे बीवर्स यहाँ पे बताई नहीं है। But I have drawn their heads, मैंने उनके हेड्स ड्रॉ किए हैं। And that's all you will see of them when you cross the swamp, okay? Mind you don't fall in, okay? Then our cave is just beyond the beaver swamp, okay, uh, and then हमारी जो केव है उस बीवर स्वैम्प के uh, आगे ही है। And it isn't as high as hill really, तुम्हें लगता है कि हिल काफ़ी हाई होगा लेकिन वो उतना हाई नहीं है, छोटा सा ही है। But I can't draw things very small, तो मैं इतने स्मॉल ड्रॉ नहीं कर सकती, वो बड़ा तो है। So that's the mummy outside, that's my mummy outside, वो हिल के यहाँ पे, okay? And she is beautiful, she is the most beautifulest mummy there ever was, but she won't offended when she sees I have drawn her so plain. तो वो ऑफेंडेड नहीं होगी, मैंने उसे काफ़ी प्लेन ड्रॉ किया है, उसकी इतनी ब्यूटीफुल पिक्चर मैं ड्रॉ नहीं कर पा रही हूँ, तो still okay, so she will be no pleased of me because I can draw, and वो काफ़ी खुश हो जाएगी, एटलीस्ट मैं ड्रॉ तो कर रही हूँ, मैं पिक्चर तो निकाल रही हूँ, ओके, टैफी कह रही है। And now in case you forget, अगर तुम भूल जाओगे तो I have drawn the spear that daddy want outside our cave, तो जो स्पीयर चाहिए डैडी को वो आउटसाइड ऑफ द केव है जो तुम्हें लाना है, okay, it's inside really, okay, it's inside really, but you show the picture to mummy and she will give it to you. तुम मम्मी को पिक्चर दिखाओ, वो तुम्हें वो स्पीयर दे देगी। I have made her holding up her hands because I know she will so pleased to see you, okay, uh, <laughs> वो काफी खुश हो जाएगी। Isn't it a beautiful picture? क्या सुंदर पिक्चर नहीं है, है ना, कितना अच्छा पिक्चर बनाया मैंने। And do you, uh, do you quite, uh, quite understand और शैल आई एक्सप्लेन अगेन? तुम्हें समझ में आया या मैं तुम्हें और ज़्यादा एक्सप्लेन करूँ इसके बारे में? वो टैफी कह रही है, ओके। द स्ट्रेंजर मैन जो टेवारा ट्राइब का है, looked at the picture and nodded very hard. Okay, he said to himself, if I do not fetch the great chief's tribe to help him, अगर मैं ग्रेट चीफ को यहाँ पे लेके नहीं आऊँगा तो he will be slain by his enemies, तो वो उसे मार दिया जाएगा उसके एनिमी द्वारा। Who were coming up on all side with the spears, वो स्पीयर्स लेके आ रहे हैं सारे साइड से। अब टैफी कुछ अलग बताना चाहती है और इसने समझ लिया कि भाई टैफी के फादर को कोई एनिमीज मारने आ रहे हैं काफी साइड से स्पीयर्स लेके। Now I see why the great chief pretended not to notice me, इसलिए मैंने, इसलिए वो जो ग्रेट चीफ है मुझे नोटिस नहीं कर रहा है, मतलब टैफी के पापा मुझे नोटिस नहीं कर रहे हैं। He fear that his enemies were hiding in the bushes, उसे लग रहा है कि उसके जो एनिमीज है बुशेस में हाइड कर रहे हैं, and would see him, and वो क्या करें उसे देख लेंगे या शायद मार देंगे। So therefore he turn to me his back and let the wise and wonderful child draw the terrible picture showing me his difficulties. तो इसलिए उसने मेरी बैक, उसने खुद की बैक मुझे दिखाई है, मतलब यू नो बैक दिखा रहा है और खुद का चेहरा दिखा नहीं रहा है, और इस ब्यूटीफुल जो चाइल्ड है उसने पिक्चर ड्रॉ करा है ताकि जो डिफिकल्ट सिचुएशन में वो है वो हम बता सके। क्या बात है, okay. And I will I will away and get help from him, you know get help for him from his tribe. So he did not even ask Taffy the road, but raced off into the bushes like the wind. With the bark bark in his hand, the Taffy sat down most pleased. अब वो जा रहा है you know kind of वो सारी चीज़ें लेने के लिए। Now this is the picture that Taffy had drawn for him. ये पिक्चर टैफी ने ड्रॉ किया कि भाई स्पीयर लाना है, वो समझा कि भाई कोई वॉर वगैरह हो रहा है, उसे एनिमी मारने के लिए आ रहे हैं। So what you have been doing Taffy, Tegumai आ रही है। He, he had mended his spear and was carefully waving it to and fro. Okay, उसने क्या किया, वो, uh, मेंडेड किया उसे, उसके स्पीयर को एंड उसे सारी चीज़ें वहाँ पे करी। So it's a little you know, uh, derangement, okay, derangement of own. And daddy dear, said Taffy, if you, if you won't ask me questions you will know all about it in a little time. अगर तुम मुझे क्वेश्चन नहीं पूछेगा तो तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा। Okay, and you will be surprise, तुम सरप्राइज हो जाओगे। And you don't know how surprise you will be daddy, promise you will be surprised. तो टेगुमाई करिए वेरी वेल एंड वेंट, और ठीक है भाई, एंड फिशिंग को चलाता है। Stranger man, did you know he was a Tevara, okay, hurried away with the picture and ran for some miles till quite by accident he found Teshumai, Teshumai Tewindro, uh, at the door of her cave. तो उसे ना तेशुमाई मिल जाती है वहाँ पे at the cave and talking to some of the other Neolithic ladies who had come in into the primitive lunch. तो Taffy was very like you know Teshumai, Taffy जो है तेशुमाई की तरह थी, specially about the upper part of the face and the eyes जो है। So the stranger man, always a pure Tevara, smiled politely. Tevara काफी you know politely smile करते हैं, and handed Teshumai a bark bark. He had run hard so that he pent, he panted and his legs were you know scratched with the brambles. Uh, so he still okay, but, but he still tried to be polite. उसके you know काफी मतलब, uh, uh, <clears throat> जख्मी भी वो थोड़ा हुआ था, bramble हुआ था, okay, scratches लगे हुए थे। As soon as Teshu, Teshumai saw the picture, she screamed, she screamed like anything and flew at the stranger man. वो ऐसे जोर से चिल्लाई and you know, uh, uh, जा रही है वो stranger man की तरफ। The other Neolithic ladies at once knocked him down and sat on him long line of six and while Te, Teshumai pulled his hair. और जो सारी जो यहाँ पे तेगुमाई की जो लेडीज वगैरह है you know वहाँ पे उ-, उ-, उनके न्यू-, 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 न्यूलिथिक लेडीज वगैरह है, वो सारी जो उसे उस स्ट्रेंजर मैन को पकड़ा और तेशुमाई उसके बॉडी के ऊपर बैठ के उसके हेड, हेयर पकड़े, उसके बाल पकड़े हैं। Okay, and it's a plain, it's a plain as the nose on the stranger man's face. Okay, uh, uh, <clears throat> he said, he has stuck my Tegumai all full of spears. उसने मेरे you know, Tegumai को पकड़ा हुआ है full of spears and frightened the poor Taffy so that her hair stands all on end. So उसने इस तरह से पकड़ा है कि you know मेरे जो स-, जो टैफी की जो हेयर है वो काफी स्टैंड हो चुके हैं। Okay, and not content with that, he brings me a horrid picture of how it was done. Look, okay, मेरी तेगुमाई कैसे पकड़े उसने, पिक्चर देखो यहाँ पे लेके आया है, पकड़ो इसे। So she showed the picture to all Neolithic ladies. देखो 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 मेरी तेगुमाई को, मेरे you know taffy को कैसे पकड़ लिया उन्होंने। So here is my Tegumai with his arm, Here is my Tegumai, मेरा मेरा हस्बैंड देखो विद द आर्म ब्रोकन, भाई वो आर्म नहीं था वो स्पीयर था, okay, arm broken and here is a spear, you know spear sticking into his back, okay, spear उसके बैक में लगा हुआ है। And here is a man, okay, with the spear ready to throw, और जो मैन है वो स्पीयर ऐसे थ्रो करने के लिए आ रहा है। So here is another man जो आ रहा है वो फिर से थ्रो करने के लिए है ना, from the cave. And here as a whole pack of people and there were a Taffy's beavers really, but they did look rather like a people. So coming up behind Tegumai, isn't it shocking? क्या स्टोरी बतानी थी, क्या हो गई। तेगुमाई शिकार करने के लिए गया है नदी के यहाँ पे, टैफी वहाँ पे बैठी हुई है, स्पीयर उनका टूट चुका है। स्ट्रेंजर जो मैन है उस स्ट्रेंजर मैन वहाँ पे जा रहा था, तेवरा ट्राइब का था। तो टैफी को लगा कि एक पिक्चर निकाल के मैं उसे कुछ संदेश भेज दूँ क्योंकि मुझे लिखना आता नहीं। तो उसने पिक्चर निकाले, उस, उस मैन को बताया कि मेरी माँ को ये संदेश दे दो कि उसे स्पीयर चाहिए जो ब्लैक वाला जो उसके केव में है। तो तेवरा मैन को लगा कि शायद इस जो उस टैफी का फादर है उसे हेल्प चाहिए, तो वो जो है काफ़ी दौड़ के चला गया पिक्चर लेके, और उसे आगे जाके बाद वो एक औरत मिली जो कौन थी, तेशुमाई थी, राइट ना। तो तेशुमाई को पिक्चर दिखा, तेशुमाई को ऐसा लगा लगा कि ये तो टैफी है मेरी, है ना। तो टैफी को इसने शायद वो स्पीयर से घिरी हुई है, पकड़ा हुआ है, और मेरे तेगुमाई को जो उसका हस्बैंड है उसे मारा हुआ है, शायद उसका हाथ भी टूटा हुआ है। तो उन सारी औरतें जो है वो लंच कर रही थी, उसे पकड़ लिया, उसके हेयर भी पकड़ लिया। इस तरह सारी चीज़ें हुई। मतलब क्या कहना था टैफी, क्या कहना चाहती थी, वो टेवरा मैन कुछ अलग ही समझ गया। ओके, टेवरा मैन ने उसे कुछ दे दिया, तो ये जो अपनी जो तेशुमाई है वो कुछ अलग ही यहाँ पे समझने लग गई। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है ना। तो ये है you know kind of interesting story that you I think you understood here, है ना। तो आपके लिए मैंने यहाँ पे समरी दे दी गई है, so you can just read from this one. Okay, this story is a hilarious account of you know how the first letter might you know have been uh, written uh, in the primitive age, and funny misunderstanding हुई है between the characters make us aware uh, of the importance of language and communication. The story also show करती है कि अर्ली लाइफ कैसे थी ह्यूमन बींग्स के एंड किस तरह से वो रहते थे। अमेजिंग यार, मतलब नियोलिथिक एज, स्टोन एज, पकड़ के उन एनिमल्स को पकड़ना या फिर खुद की लाइफ जीना, it was a very challenging thing, right? Amazing thing थी। ओके कूल। तो इससे हमने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी कि क्या नियोलिथिक एज था, किस तरह से लोग रहते थे एंड किस तरह से यू नो भाषा या फिर कम्युनिकेशन किस तरह से होता था। तो this from my side, will going to meet in the next session. So till then please revise difficult words के मीनिंग आपके टेक्स्ट बुक में, नोटबुक में लिख लेना एंड मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए चैप्टर नए पोएम के साथ। तो till then tata, bye bye, take care, thank you so much, जय महाराष्ट्र, धन्यवाद, बाय बाय।